हलो दोस्तो मिलें दरकोर अगेंड दोस्तो एक फ्रेस है बी गौंशिस इन जर आउन मूवी रैधर दैन बिंग अनकौंशिस अपनी ही जिन्दगी की मूवी में आप कौंशिस होकर जीएं इससे कि आप अनकौंशिस होकर जीते हैं दोस्तों हम क्या देखते हैं हमारे आज पास हम सबी जब तक हम अवेर नहीं होते हम अनकॉंशियस लिहीं जी रहे हैं हमारा उठना बैठना खाना पीना रेक्ट करना बोल चाल सब कुछ अनकॉंशियस है हमारी पूरी लाइफ ही अनकॉंशियस है लेकिन अगर थोड़ी सी हम awareness के साथ जीए थोड़ी सी starting में तो दीरे दीरे practice के साथ वो awareness बढ़ती जाएगी और हम अपनी ही जिन्दगी की film में जिन्दगी की movie में conscious होकर चलेंगे तो इससे हमें और हमारे साथ कुछ और जो लोग है उनको भी अच्छा लगेगा हमारे unconscious होने से पहुँ सारी चीजें हम वो कर बैठते हैं जिससे दूसरे लोग affect होते हैं hurt हो जाते हैं sometimes हमारे कुछ action से लेकर अगर हम conscious होकर थोड़ा सभी कुछ करने से पहले सोचे जब conscious होकर जो सोचे कि क्या जो हम करते हैं क्या वो ठीक है morally, ethically तो बहुत सारी जो problems है हम उनसे बच सकते हैं पस थोड़ा थोड़ा conscious होने की ज़रूरत है initial level पे हमारे वीडियो में हम बहुत बड़ी बड़ी बाते नहीं करते हैं और नहीं हम बड़ी बड़ी बातों में believe करते हैं शोटी शोटी बातों को अगर हम conscious होकर करते हैं तो बड़ी बड़ी बाते खुद ही बन जाएगी सो क्यों आज से हम जे सोच कर चले जे awareness के साथ चले कि हम जितना हो सके हम aware होकर अपने कामों को करेंगे अपनी चीज़ों को करेंगे अगर react भी करना है तो aware होकर करेंगे तो बहुत सारी जो हमारी problems हैं थोड़ा थोड़ा करके solve होनी चुरू हो जाएगी ओवरनाइट कुछ miracle नहीं होने वाला don't expect overnight miracles बर करते जाओगे करते जाओगे तो वो sum up एक miracle बन जाएगा तो दोस्तों क्यों ना आज से हम अपनी शोटी शोटी बातों में awareness को introduce करें और फिर देखें कि हमारी जो thinking है वो कैसे change होती है हमेशा की तरह हमारी जे बुक पचास द्यान विद्या मन और द्यान हर समस्य का समयदान आप इंडिया से आप उसको कर सकते order America Canada में चाहिए तो आप comment box में अपने message लिगे मुझे contact करें in the meantime, be blessed. Thank you.